उसका राज भारत की सडकों पर पिछले तस सालों से परकरार है वो बनाया गया है भारत की सबसे हरोसे मंद कम्पनी द्वारा और वो अब आ रहा है एकदम ने शानदार अफ्तार में तो कौन है वो आयद देखते हैं विलियम महिंद्रा के नए बोलेरो पिकप से महिंद्रा ने इसे बोलेरो SUV का दमदार रूप दिया है इसका टफनेस नतीजा है मोटी उत्तम क्वालिटी की शीट मेटल की बनावट का इस पर नए चमकते मल्टी रिफ्लेक्टर हेड लैंप्स और महिंद्रा का सिगनेचर क्रिल भी लगाया गया है जो इस पिकप को दिखने में और भी दबंग बनाता है साथी स्टाइलिश नेया मैटल बंपर, बड़े वील कैप्स, वील आश पर लगे ये तगड़े फेंडर्स और हर सड़क पर पहतरीन पकड़ देने वाले चौड़े डायर्स इस पिकप के नए अफ़तार को पूरा करते हैं इसके पीछे लगा है 46.5 स्क्वाइर फीट का कारगो बॉक्स जो पिकप की श्रेणी में सबसे बड़ा है इसे देखने और छूने से ही एहसास हो जाता है कि आप इस पे किसी भी प्रकार का और कितना भी लोट डालो ये कारगो बॉक्स उसे उठाने में सक्षम है और लंबे समय तक टिकने वाला है आए अब इसे अंदर से देखते हैं इसे अंदर से देखकर कोई नहीं कह सकता कि ये एक पिकप है ज़रा नजल डालिए महिंद्रा के नए आकरशक, ट्यूल टोल इंटीरियर्स, बोलेरो एस्यूवी की तरह आसानी से साफ किये जाने वाले फ्लोर मैट्स और नर्म आराम दायक सीटों पर इन सीटों की खासियत ये है कि लंबी दूरी तक पीट को सहारा मिलता है इन पर आगे पीछे करने, रेकलाइन करने और हेडरेस्ट की सुभिदा दी गई है ताकि आप बिना थके, ज्यादा समय तक गाड़ी चला सके हैं गाड़ी में एक मोबाइल चार्जिंग पॉइंट भी दिया है, जिससे आप हमेशा विजनेस संबंदियों दोस्परिवार से जुड़े रहें आपकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ELR सीट पैल्स भी लगाए गए हैं आईए, अब देखते हैं से सडकों पर अपना जलवा दिखाते हुए इसमें महिंद्रा का जाचा पर्खा MDI एंजिन है, जो जबरदस्ट 63 VHP पावर और 195 NM टॉर्ट पैदा करता है जिससे 110 किलोमीडर पर आर की टॉप स्पीड मिलती है इसका ये पावर स्टेरिंग शहर में और लंबी दूरी तक इसे चलाना बेहत ही आसान बना देता है वो भी पूरे लोड के साथ और लोड की बात की जाए तो इसका 46.5 स्वाइर फीट का बड़ा कारगू बॉक्स, जानदार MDI एंजिन, मजबूत रिजिट लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन और स्ट्रॉंग बोडी और चैसी मिलकर इसे 1250 केजी का पेलोड देते हैं जो कि पहले से कहीं ज्यादा है यानि अब ये पहले से कम समय में ज्यादा भाग इधर से उधर करने में और भी निपुण है अब बात करते हैं इसके मेंटिनेंस की, यानि इस पर होने वाले खर्चों की इसका नया माइक्रो हाइब्रिड सिस्टम इसे 13 किलोमीटर पर लिटर की पहतरीन माइलेस देने में मदद करता है टायर डाइफ के मामले में ये सबसे आगे है इसका टायर 40,000 किलोमीटर तक चलता है एंजिन ओयल हर 10,000 किलोमीटर के बात बदलता है और कियर ओयल हर 40,000 किलोमीटर पर इसका एंजिन 3,000,000 किलोमीटर तक बिना कोई परेशानी के दोड़ता है और उस पर 3 साल की 80,000 किलोमीटर वारंटी भी दी गई है स्पेर पार्ट्स महेंगे ना होने के कारण इसका रख रखाव भी ज्यादा कमाई नहीं खाता यूँ समझ लीजिए कि महीने भर का खर्चा निकालने के बाद भी इस पिकप से आपकी 12 से 15,000 तक की पचत होगी देश भर में इसके 800 से भी ज्यादा सर्विस पॉइंट्स है इसे देश भर में आप कहीं भी पेज जिच्छाक होकर ले जा सकते हैं कोई भी मुश्किल आपके रास्ता में आने से पहले दो बार सूचेगी और सबसे बड़ी बात बोलेरो पिकप पर पूरे भारत में 6 लाग से भी ज्यादा लोग भरोजा करते हैं और आज तक इसने किसी का सर जुपने नहीं दिया अगर आप इसे भविश्य में बेशना भी चाहें तो इसके चाहने वालों की कोई कमी नहीं होगी और दाम ऐसा मिलेगा कि उतने में आप एक नई काड़ी खरीच सके इसके आगे कोई नहीं है और इसके पीछे की कतार दिन बर दिन लंबी होती जा रही है भाई इस गाड़ी ने मेरे बिजनेस में तो चार चान लगा दिये अब भारी आपकी अब भारी आपकी